Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग में जो परीक्षा होती है पीसीएस की, roaro की, इसके साथ साथ अन्य जो वैकेंसी होती है, तो अभी तक जो इसमें सिस्टम था कि अगर दो पालियों में एग्ज़ाम होता है तो सुबह टाइम जो है एग्ज़ाम होता है, अगर दो पेपर होते हैं जैसे कि पी पीसीएस में होता है कि सुबह टाइम आपका जीएस और शाम को जो आपका मैथ्स वगैरह जो सी सेट का पेपर है वो, और जैसे कि roaro में होता है कि सुबह टाइम जीएस वगैरह और शाम को आपका जो हिंदी का एग्ज़ाम है वो हो जाता था। लेकिन अब क्या है कि आपने देखा होगा कि roaro का एग्ज़ाम जो 11 फरवरी को था वो लीक हो गया था। उसके बाद आयोग ने भी सख्त कदम उठाए और उत्तर प्रदेश में एक जो नई पॉलिसी है वो बनाई थी, और उसी पॉलिसी के अंतर्गत ये था कि अगर विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा होती है तो फिर मल्टीपल शिफ्ट में जो एग्ज़ाम है वो करवाया जाएगा, चाहे वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो या फिर UPPSC हो या अन्य किसी का जो एग्ज़ाम है, तो फिर मल्टीपल जो शिफ्ट होंगी उसमें जो एग्ज़ाम है कराया जाएगा, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में विद्यार्थी होंगे तो एक ही दिन में पॉसिबल नहीं है इस आधार पे, और सारी तैयारियां करना और ये सब चीज़ें इसलिए कि जो धांधली वगैरह हो रही है, पेपर लीक हो जाता है, तो उनको रोका जा सके। तो उसमें एक जो पॉइंट था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को एक जो छूट दी गई थी कि वो अपना पीसीएस का जो एग्ज़ाम है वो उसी अनुसार करा सकते हैं, क्योंकि पीसीएस में तो विद्यार्थियों की जो संख्या है वो छः लाख सात लाख ऐसे रहती है, तो पाँच लाख से ऊपर हो जा रहे थे, तो इनको छूट दी गई थी कि आप अपना जो एग्ज़ाम है वो करा सकते हैं, मतलब एक ही दिन में, सुबह टाइम अपना जीएस और शाम को सी सेट। लेकिन सेम roaro भी उतने ही लगभग विद्यार्थी रहते हैं, पाँच लाख के ऊपर ही, तो फिर इसमें क्या होगा? तभी से ये सवाल था कि क्या होगा इसमें। तो अब जो एक नया नोटिस है वो निकल कर सामने आ रहा है कि आपका जो roaro का एग्ज़ाम है वो मल्टीपल शिफ्ट में कराने की जो तैयारी है वो चल रही है। अभी तक जो देखा गया है उसके अनुसार यही सारी चीज़ें लग रही हैं। और ये देखिए, ये जो पत्र है इसमें बताया गया कि प्रेषक जिला विद्यालय निरीक्षक झांसी, इसमें विद्यालय के नाम दिए गए हैं कि इन इन विद्यालय में जो सेंटर है वो बनेगा। और यहाँ पर जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ दी गई है वो ये लिखा है कि उपरोक्त विषयक प्रभारी सचिव उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज के पत्र संख्या ये जो दिया गया है टीसी प्रयागराज दिनांक 23 अगस्त 2024 के द्वारा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि प्रारंभिक परीक्षा 2023 का जो आयोजन है वो आपका जो है होना है 22 दिसंबर और 23 दिसंबर। आपने देखा है कि ऑफिशियल जो नोटिस है उसमें 22 दिसंबर की डेट जो है वो दी गई है, और यहाँ पर दी जा रही है दो तिथियाँ, यानी कि 22 दिसंबर और 23 दिसंबर सोमवार। तो इसमें बताया गया कि दो सत्रों में होना है, सुबह टाइम भी और शाम टाइम भी। और जो सुबह परीक्षा होगी वो 9 से 12 तक और दूसरी जो होगी वो 3 से 6 तक होगी।
तो पेपर तो सुबह जो होता था वो दो घंटे का होता था जीएस का, और जो हिंदी का है वो एक घंटे का, तो टोटल हो गए आपके तीन घंटे। तो यहाँ पर एक साथ ही कराने की बात चल रही है, यानी कि सुबह टाइम जो एक पाली में एग्ज़ाम होगा तीन घंटे आपको मिलेंगे, उसमें आपका जीएस का भी पेपर रहेगा और हिंदी का भी पेपर रहेगा। अब वो एक ही पेपर में इंक्लूड करके देते हैं सारी चीज़ें, एक ही O M R O M R रहेगी, या फिर जो आपका दो घंटे का जीएस का पेपर है वो होने आ, होने को होगा बिल्कुल, तभी आपको जो हिंदी का पेपर है वो दे दिया जाएगा और तब आप हिंदी का करने लगेंगे। तो ये सारी चीज इन चीज़ों में देखना होगा कि आगे आयोग जो है क्या करता है, एक साथ ही पेपर पूरा बना देता है या फिर अलग-अलग करवाता है, लेकिन समय वो एक साथ ही रहेगा, यानी कि सुबह की शिफ्ट और शाम की शिफ्ट में अलग-अलग। तो नौ से बारह की एक शिफ्ट हो गई, फिर शाम को तीन से छः की दूसरी शिफ्ट हो गई, ये हो गया बाईस दिसंबर का, और ऐसे ही होगा तेईस दिसंबर, तो यानी कि टोटल चार शिफ्ट। तो बात जो है वो चार शिफ्ट में एग्ज़ाम कराने की हो रही है। और यहाँ पर एक चीज़ और जो बताई गई है कि अगर एक हज़ार से अधिक विद्यार्थी होते हैं ऐसे विद्यालयों में तो उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाएगा, ए और बी ब्लॉक करके। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, और अगर इससे संबंधित आगे कोई अपडेट मिलती है तो निश्चित तौर पर जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रदान कर दी जाएगी। Thank you.